Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहाँ।
ये चेक टेक दुनिया में you take समाया, इंसानों का टेक है साया, टेक ही साथी, टेक सहारे, सारे संकट उससे हारे, सारी तरक्की जड़ में है, गाँव से हर घर घर में है, टेक है सबसे पावरफुल, टेक नहीं तो सब है लुल, टेक ही साधन, टेक उपाय, कोई नहीं तो टेक सहाय, कर ले जाके चेक, Sabka Malik टेक, कर ले जाके चेक, Sabka Malik टेक।
हेलो गाइस स्वागत है आपका अपने फेवरेट टेक पॉडकास्ट में Sabka Malik टेक जहाँ मैं हूँ आपकी होस्ट सिमरन और मेरे साथ यहाँ मानस और मुंजिर है।
अच्छा सिमरन सिमरन रुको जरा।
तो
वो तुम्हारे पास माइक्रो यूएसबी चार्जर है क्या?
हाँ। नहीं यार मेरे पास अब टाइप सी के ज़माने में माइक्रो यूएसबी चार्जर कौन यूज़ करता है? कर अगर अच्छा होता ना कि मतलब अ, सारे फ़ोन्स का एक ही चार्जर होता क्यों अमन?
हम्म।
ये तो बहुत सही होता।
तो वो तो फिर ऐसे भी अच्छा होता कि सारी उंगलियाँ एक बराबर होती तो अलग अलग है ना
है ना?
नहीं फिर हम पकड़ कैसे पाते ना?
तो किसे?
चीज़ें तो।
ये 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 ये, ये।
<laughs> अच्छा अच्छा।
खैर चार्जर
हाँ हाँ नहीं
कॉफ़ी के मग
पर आ
सही बात है
को,
जाते हैं।
बराबर होती तो कुछ होल्ड ग्रिप नहीं बन पाती एग्जैक्टली फ़ोन भी पकड़ते तो कैसे
चाय के ग्लास को।
हाँ एग्जैक्टली
पकड़ते? या चार्जर चार्ज में लगाते तो वो भी तो नहीं लगता ना।
हाँ। खैर अमन बहुत जल्द हो सकता है कि अ, सारे फ़ोन्स के लिए एक ही चार्जर आ जाए और आज हम इस पर ही बात कर रहे हैं वन नेशन वन चार्जर की स्कीम पर।
तो या। हम्म nice.
And I guess government भी इस बारे में सोच रही है क्योंकि
गवर्नमेंट सोच रही है, इसीलिए हम बात कर रहे हैं। इसमें गेस करने वाली कोई बात नहीं है कि I guess government
government government सोच रही इसके बारे में।
सो एनीवेज आगे बढ़ते हैं। तो मानस क्या लगता है आपको ये वन नेशन वन चार्जर वाली जो स्कीम है आप आपकी क्या फ़र्स्ट ओपिनियन है इस पर?
और तब तक अमन नेहरू प्लेस से जा करके वो चार्जर यूएसबी टाइप सी क्या? यूएसबी माइक्रो यूएसबी लेकर के आ
micro USB चाहिए इसको।
माइक्रो यूएसबी हाँ।
जाएगा।
तो
मिलता है माइक नेहरू प्लेस से मिल जाएगा। सौ दो सौ रुपये में आराम से मिल जाएगा।
कहीं भी मिल जाए, मेट्रो के बाहर ही मिल जाएगा। खैर पहले तो आ, मेरा ओपिनियन बताने से पहले लोगों को थोड़ा ये समझा देते हैं वन नेशन वन चार्जर क्या है, क्यों बात कर रहे हैं, कॉन्टेक्स्ट थोड़ा सा सेट कर देते हैं भाई, क्योंकि चार्जर्स हम सब इतने डिवाइस आज की डेट में आ गए हैं।
हाँ।
टाइप सी मोस्ट कॉमनली अब्यूज्ड है, माइक्रो यूएसबी आज से थोड़े टाइम पहले यूज़ होता था, उससे पहले और चल जाओगे पतली पिन अब्यूज
अब्यूज्ड?
यूज़ होता
अच्छा
होता
था।
यूज्ड।
यूज़ होता था।
अच्छा मुझे मुझे लगा मोस्ट अब्यूज्ड।
चार्जर कौन अब्यूज़ कर रहा है मुझे नहीं पता कौन चार्जर को अब्यूज़ कर रहा है, ठीक है।
अच्छा।
<laughs> तो
तो मुझे लगा कि मोस्ट अब्यूज्ड है <laughs> मतलब मोस्ट अब्यूज
ये पता नहीं कहाँ कहाँ से सुन के आते हैं ये। उसके पहले वो पतली पिन वाला चार्जर आया करता था, नोकिया वाला बड़ा फेमस।
नोकिया वाला।
लाइटनिंग पोर्ट्स वाले आते हैं, एप्पल के साथ आते हैं, लैपटॉप के अलग चार्जर होते हैं, फिर वो हमारी जो स्मार्ट वॉचेस होती हैं उस
हाँ। उनके मैग्नेटिक चार्जेस होते हैं।
उनके तो और तरह तरह के चार्जर
मैग्नेटिक भी अलग अलग तरह के।
हाँ
होते हैं।
हाँ,
हर बार एक नया एक्सपेरिमेंट निकाल के लाती हैं कंपनियाँ कभी आ, कभी
पिन होता है कुछ होता है।
गोल, कभी दो पिन, कभी तीन पिन।
गोल कभी दो पिन कभी उसका डॉक दे देते हैं कभी रखने वाला कभी कवर दे देते हैं तो
कभी वही कवर दे देते हैं पूरे वॉच का उसके साथ।
मैं अभी एक माइक्रोसॉफ्ट का लैपटॉप यूज़ कर रहा था, उसके अंदर वो कैप्सूल वाला चार्जर है जो ये इस वक्त सचिन भी लेके बैठा हुआ है, जो साइड से ऐसा लगता है,
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म,
हम्म।
ठीक है। उसके अलावा एक चार्जर मैंने ये भी देखा था, फिटनेस बैंड से मुन्ज़िर को शायद याद होगा जब आए थे तो वो निकल के पेन ड्राइव की तरह
हाँ
हाँ, हाँ,
यूएसबी उसमें लग जाते
हाँ।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
थे वो वाला तो मतलब बहुत सारे अलग अलग
और वो बहुत ईज़ी था वैसे, उसके लिए आपको चार्जर की नीड ही नहीं होती थी ना।
चार्जर मतलब इनबिल्ट
हाँ।
हाँ, इनबिल्ट चार्जर हो गया।
चार्जर हो गया एक तरह से। बट अब बात ये चल रही है कि यार इतने सारे अलग अलग तरह के चार्जर्स की जगह एक कॉमन चार्जर का सिस्टम कर दिया जाए ताकि जो है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट दुनिया में कम हो जाए और एक ही चार्जर से अपने सारे डिवाइसेस को चार्ज कर पाओ।
हम्म।
और ऑब्वियस सी बात है कॉमन सोल्यूशन की जब बात करते हैं तो टाइप सी जो है that emerges as a favourite choice because mostly adopted technology है, हर कोई उसे एम्ब्रेस कर रहा है।
hmm.
एप्पल जैसा कंपनी जो कि अपने आईफोन में लाइटनिंग पोर्ट देता है, वो भी आईपैड पे ऑलरेडी दे चुका है टाइप सी चार्जर तो that is basically one nation one charger कि सारे गैजेट्स को आप अपने एक डिवाइस से, एक चार्जर से चार्ज कर सको। मेरा ओपिनियन इस पे है, बहुत बढ़िया है, क्या दिक्कत है। हम लोग तो वैसे इतने टाइम से बोल रहे थे, सब लोग बोलते आ रहे हैं मतलब आप इंटरनेट पे जितने भी यूजर्स हर कोई हर कोई कंप्लेन करता है एट सम पॉइंट कि यार अगर मैं चार डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ तो मैं चार अलग अलग चार्जर लेके क्यों चलूँ?
हम्म।
एक ही अगर ऐसा चार्जर आ जाए जिससे मैं अपने सारे डिवाइस चार्ज कर पाऊँ नथिंग लाइक it तो बहुत बढ़िया है। अब जितना ये आसानी से मैंने बोल दिया इस चीज़ को, उतना आसान नहीं है इसे इम्प्लीमेंट करना। इसमें बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं प्रोज एंड कॉन्स हैं, और शायद इसी वजह से गवर्नमेंट ने भी जो अभी मीटिंग हुई थी उस दिन, उसके बाद ये डिसाइड करा कि थोड़ा सा टाइम और लेते हैं, थोड़ा सा इस पर भी डिस्कशन की और ज़रूरत है, उसके बाद फाइनल कॉल लेंगे कि क्या इसे इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए या नहीं। Munzir over to you your opinion
आपके हिसाब से राहत मिलेगी कि नहीं मिलेगी वन नेशन वन चार्जर की स्कीम से?
हाँ, अच्छी बात है, बिल्कुल मिलेगी। अ, क्योंकि फिर उसके बाद बार-बार हर चीज़ के लिए आपको चार्जर अलग खरीदने की भी ज़रूरत नहीं होगी। सबसे अच्छी चीज़ है घर पे जितने सारे डिवाइसेज़ हैं और मुझे लगता है ये सिर्फ़ स्मार्टफ़ोन्स ही नहीं बल्कि जितने सारे डिवाइसेज़ हैं इलेक्ट्रॉनिक जो चार्ज होते हैं, उसको एक चार्जर से चार्ज करने का सुविधा बनाना चाहिए।
देखो ये मैं ए, ए
चाहे सरकार इम्प्लीमेंट करे ताकि कंपनियाँ फ़ोर्सफुली वो करें।
हम्म।
क्योंकि सिर्फ़ फ़ोन में होगा तो फिर भी बहुत सारी चीज़ें रह जाएँगी क्योंकि आज के समय में हम बहुत सारी चीज़ें चार्ज करते हैं।
हम्म।
फ़ोन, स्मार्ट वॉच, ईयरफ़ोन्स भी चार्ज करते हैं, लैपटॉप तो है ही of course, smart devices हैं, टैबलेट हैं, कैमरे-वैमरे पे लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं।
लैपटॉप smart devices
तो उसमें भी सारे चीज़ में अगर हो जाए type C then well and good अच्छी बात।
ये मैं लेकिन ये सिमरन ने बोला कि इससे राहत मिल जाए राहत राहत बाढ़ से मिलती है <laughs> यहाँ पर कंफर्ट मिलेगा ठीक है।
पर हाँ ऑफ कोर्स वो इतने सारे वायर्स कैरी करने के हेडेक से तो आराम मिलेगा ही ना।
हाँ कंफर्ट मिलेगा। मतलब ये भी थोड़ा सा मुझे लगता है थोड़ा सा ओवर हाइप्ड कॉन्सेप्ट है इतने सारे इतने सारे हम बोलते हैं बट एक्चुअली कोई ट्रैवल करता है मेरे को लगता है दो से ज़्यादा कोई कैरी वैसे भी करता होगा। दो मैक्सिमम चलो तीन एक लैपटॉप का काउंट कर लो एक आपने अपना फ़ोन का ले लिया जो भी आप एक फ़ोन यूज़ कर मुन्ज़िर तो है नहीं हर कोई पंद्रह फ़ोन लेके चल रहा है एक ही फ़ोन का चार्जर है ना <laughs> और साथ में फिर एक जो भी आपकी वॉच या जो हो गया स्मार्ट वॉच अगर आप यूज़ करते हो उसका हो गया ईयरबड्स यूजुअली आजकल टाइप सी से हो जाते हैं चार्ज तो एटलीस्ट हाँ वो तीन भी नहीं करने पड़ेंगे बेसिकली एक ही चार्जर से काम चल जाएगा।
हाँ। ऑल्सो मानस जो एनवायरनमेंट के नाम पर बहुत सारी कंपनीज जो है अब बॉक्स में चार्जर नहीं देती हैं। अब अगर दो हाँ बट
बहुत सारी तो क्या दो <laughs> तीन हो गई चलो।
हम्म।
<laughs> हाँ बट
हाँ धीरे धीरे उनकी संख्या बढ़ रही है बेसिकली।
बढ़ रही है।
एग्जैक्टली बढ़ रही है। तो अब जैसे वन नेशन वन चार्जर वाली अगर स्कीम आ जाएगी तो सारी कंपनीज ही देना बंद कर देंगी क्योंकि उन्हें लगेगा कि आपके पास तो ऑलरेडी चार्जर होगा तो एक अलग से एक्स्ट्रा एक्सपेंस भी तो ऐड हो जाएगा ना कि अब आप चार्जर खरीद के रखो घर पर।
ये इनएविटेबल देखो था, कहीं ना कहीं हम उस तरफ़ बढ़ तो रहे थे। एप्पल ने शुरू करा, फिर सैमसंग ने करा, फिर आपके गूगल ने और नथिंग ने भी कर दिया इस साल। बजट फ़ोन्स में अभी तक उतना नहीं हुआ, लेकिन हाँ सैमसंग ने बजट कैटेगरी में रोक दिया है कि भाई हम चार्जर जो है बॉक्स के साथ नहीं देंगे। और उसमें देखो एनवायरनमेंट बचाना तो एक चीज़ है जो कि फ्रंट एंड पे लोग बोल रहे हैं, बट सेकंड जो एक पर्पस है वो ये भी है ना कि आप अलग से एसेसरी तो बेच रहे हो ना, तो आप लोगों से खरीदवा तो रहे ही हो चार्जर।
हम्म।
आप ये नहीं कह रहे कि चार्जर मिलेगा नहीं, मिलेगा, एक्स्ट्रा पैसे दे के ले ले। तो आप अपना रेवेन्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोच रहे हो कि हाँ हमारी सेल्स जो है वहाँ से बढ़ती रहेगी, और जिसको जितना बेटर फास्ट चार्जर चाहिए वो खरीद सकता है। अग्री करता हूँ मैं आपकी इस बात से कि अगर ऐसी कुछ स्कीम आ जाती है तो डेफिनेटली देखने को मिलेगा कि बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो चार्जर देना बंद ही कर देंगी, तब उनका डिफरेंस हो जाएगा आपके पास तो देखो ऑलरेडी चार्जर है और हमें इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कम करना है, ठीक है हम नहीं देंगे।
हम्म। हाँ।
इन अ वे अच्छा भी है, चलो ये कह लो आप कि भाई इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट वाकई में कम होगा। बहुत सारे लोग शायद आज क्या होता है, और ये इनफैक्ट उस रिपोर्ट में मेंशन भी किया गया है जहाँ पर ये सजेशन आया है कि बहुत सारे लोग के पास पुराना चार्जर रहता है, वो फिर भी नए फ़ोन के साथ चार्जर आता है उसको यूज़ करने लग जाते हैं, और पुराना वाला चार्जर घर पे रहता है, ई वेस्ट की तरह वो कलेक्ट होता जा रहा है।
हम्म।
तो अगर आपके पास ये ऑप्शन है तो आप पुराना चार्जर यूज़ कर लो, नया मत खरीदो, बट उसमें फैक्टर इन करना पड़ेगा कि भाई आपको नई टेक्नोलॉजी भी चाहिए। हो सकता है आपका पुराना चार्जर अट्ठारह वाट का हो, आज एक सौ पचास वाट का चार्जर आ गया मार्केट के अंदर, आप क्यों अठारह वाट का यूज़ करना चाहोगे? तो आप फिर भी इवेंचुअली खरीद लोगे।
हम्म। ऑल्सो उनसे जो सारे अडेप्टर्स होते हैं वो सारे डिवाइसेस के साथ कंपैटिबल नहीं होते। तो अगर वन नेशन वन चार्जर आता है तो फॉर एग्जांपल जैसे आप दो फ़ोन्स यूज़ करते हो तो अगर एक phone one twenty watt charging support use करता है दूसरा अठारह वॉट का।
मैं एक ही फ़ोन यूज़ करता हूँ, एक ही सिम यूज़ करता हूँ, single one nation one SIM वाला कॉन्सेप्ट है मेरा। बट दूसरा हमेशा वो एक रिव्यू वाला यूनिट होता है मोस्टली, या फिर फ़ोटो क्लिक करने के लिए।
दूसरे जेब में क्या रखा हुआ है फिर? तो यूज़ तो करते हो ना यार।
हाँ
हाँ तो ऐसा
हाँ तो फिर
यूज़ तो करता हूँ।
क्या, ये क्यों कह रहे हो कि एक ही यूज़ करता हूँ? किसी भी पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हो, कर तो रहे हो।
सही बात है, राइट। हाँ तो रिव्यू पर्पस ऐड कर दिया मैंने।
हाँ तो अडेप्टर जो रहता है उस अ, मतलब बाकी सा, सारे डिवाइसेस के जो चार्जिंग लिमिट्स रहते हैं वो
हो जाते हैं अडेप्टर, हो जाते हैं। पावरफुल अडेप्टर जो होता है ना उससे फ़ोन भी चार्ज कर लो, ईयरफोन्स भी चार्ज कर लो, लैपटॉप भी चार्ज कर लो, बिल्कुल हो जाते हैं।
हम्म।
बट डिपेंड करता है कि कितने पावरफुल वो अडेप्टर हैं।
कई लोग क्या कर,
अगर पावरफुल अडेप्टर है तो आराम से कर सकते हो।
हम्म।
जैसे आपके लैपटॉप में भी टाइप सी चार्जर, कई सारे लैपटॉप में टाइप सी सपोर्ट आने लगा तो उसको नॉर्मल जो ट्रेडिशनल चार्जर हो, होते हैं, ठीक ठाक पावरफुल चार्जर होते हैं, उसको लगाओ, लैपटॉप चार्ज होने लगेगा।
हम्म।
होता है।
नहीं ये लेकिन ये वाला प्रॉब्लम ज़रूर आएगा।
It happens.
मान लो कोई अस्सी हज़ार का फ़ोन खरीद रहा है उसके अंदर चार्जर नहीं है तो वो अगर आज करंट सिनेरियो में उसको शायद एक सौ बीस वाट का चार्जर मिलता पर अब उसे शायद अपने पुराने तैंतीस वाट के चार्जर से ही फ़ोन चार्ज करना पड़ेगा।
हम्म। तो ये भी तो हो सकता है ना कि कंपनियाँ वो क्या कहते हैं उसको अडेप्टर दे दें, ब्रिक दे दें।
अडाप्टर हाँ ये बात सही है।
हाँ ब्रिक दे दें, केबल ना दें।
बट केबल ना दें अडाप्टर
अच्छा।
हाँ केबल दे दें, सॉरी केबल ना दें, अडेप्टर दे दें, केबल टाइप सी तो होगा ही, तो उस वजह से कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी।
दें सिर्फ़। प्रोप्राइटरी टेक के पॉइंट ऑफ़ व्यू चैलेंज है because कई कंपनियाँ भी यही करती हैं जैसे फॉर एग्जांपल सैमसंग करता है कि भाई जो हमारे चार्जर यूज़ करोगे तो पैंतालीस वाट की मिलेगी किसी और का यूज़ करोगे तो पंद्रह वाट पे रिस्ट्रिक्ट कर दूँगा मैं।
हाँ, हाँ।
तो वो वाला भी एक चैलेंज रहेगा आपको। मान लो आप शाओमी का फ़ोन से सैमसंग के फ़ोन पे जा रहे हो आपके पास वही वाला अडाप्टर है तो हो सकता है आपको सैमसंग का खरीदना ही पड़े। एप्पल की है फॉर एग्जांपल अपनी प्रोप्राइटरी
तो तो इससे डिवाइस पर कुछ हार्म नहीं पहुंचेगा? मतलब अगर मैं जैसे हम जनरली कहते हैं अगर आप, आप आपको अपने फ़ोन की बैटरी लाइफ को बढ़ाना है तो आप बेटर उसी के फ़ोन के चार्जर से उसे चार्ज करें, बट अगर हम यहाँ वन नेशन वन चार्जर वाली स्कीम को अपनाते हैं।
वन अगेन वन जो मुंजिर ने बात बोली ना वन नेशन अच्छा ये मैं मुझे मुझे लग रहा है थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है।
हाँ।
वन नेशन वन चार्जर का मतलब ये नहीं कि अडाप्टर मिलने बंद हो जाएँगे। वन नेशन वन चार्जर मतलब पोर्ट से है ना आपका केबल से।
पोर्ट्स का ही, पोर्ट की ही बात हो रही है यहाँ पे।
पोर्ट की बात है। तो आप अडाप्टर तब भी आप अपनी कंपनी वाला यूज़ कर लो हो सकता है कंपनी दे भी दे। जस्ट that आप आपको एक अलग से केबल नहीं लेनी पड़ेगी जिसमें आप स्ट्रगल कर रहे हो कि भाई टाइप सी है माइक्रो यूएसबी है केबल आपकी कॉमन यूज़ जाएगी सारे डिवाइसेस के अंदर।
ओके। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और उसके बाद आते हैं कि एप्पल का क्या होगा इसके बाद।
कहानियों का मौसम लौट आया है। किरदार जिनमें सांस ले रहे हैं हमारी रोजमर्रा की जिंदगी के एहसास। किसी आँख से टपका एक खामोश आँसू, किसी जबान पर आते आते रुक गई कोई बात, किसी की दबी हुई शरारती हँसी, किसी की मोहब्बत भरी एक नजर। हर एहसास में ढूंढिए खुद को, क्योंकि ये है story box।
Story Box with Jamshed Qamar Siddiqui, coming soon only on Aaj Tak Radio.
Welcome back, आप सुन रहे हैं सबका मालिक टेक और आज हम बात कर रहे हैं वन नेशन वन चार्जर के ऊपर कि बहुत जल्द ही आने वाले टाइम में गवर्नमेंट ऐसा सोच रही है कि हर एक डिवाइस के लिए आपको एक ही पोर्ट यूज़ करना पड़ेगा, तो ऑफ कोर्स हमारी लाइफ भी आसान हो जाएगी। लेकिन मुंजिर, एप्पल यूज़र्स का क्या? <laughs> क्योंकि जब से ये न्यूज़ आई है हर तरफ ये चर्चा है कि अब एप्पल यूज़र्स का क्या होगा, जैसे तेरा क्या होगा सांबा टाइप्स।
खुशी होंगे वो भी।
हाँ।
वो भी खुशी होंगे, बट थोड़ा सा उनकी जो यूनिकनेस है जिस वजह से वो ज़्यादा कई बार होता है कि यार मेरा तो इससे चार्ज नहीं होता है, मेरा तो उससे चार्ज नहीं होता।
हाँ, वो जो फुदकते रहते हैं कि यार मेरा तो एप्पल
हाँ वो थोड़ा सा जो चलता है ना मीम्स वीम्स फ्लैश करना कि बात कर रहे हैं तो लोगों के नीचे ही हाथ रखेंगे ताकि एप्पल दिख जाए, या कई बार बोलते फिरेंगे कि मुझे लाइटनिंग पोर्ट चाहिए, मुझे वो वाला चार्जर चाहिए, आईफोन वाला चार्जर दे दो, तो फिर वैसा नहीं होगा, तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
हाँ। हम्म।
तब बोला यार यूएसबी टाइप सी दे दो, तो अगला समझ नहीं पाएगा कि आपके पास <laughs> आईफोन है, तो उन लोगों के लिए समस्या भारी होगी। बट नॉर्मली जो फ़ोन चार्ज करने के लिए यूज़ करते हैं और यूज़ करने के लिए आईफोन यूज़ करते हैं तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, उनके लिए आसानी होगा, क्योंकि कहीं भी जाएंगे तो उन्हें परेशान होने के लिए, क्योंकि हम भी ऑफिस में आते हैं कई बार, तो मोस्टली यूएसबी टाइप सी से लोग चार्ज करते हैं, अगर चार्जर कैरी नहीं कर रहे हो तो फिर दिक्कत हो जाती है कई बार, क्योंकि चार लोगों से पूछो तो उनके पास होगा नहीं, पाँचवें पास मिलेगा, वो भी अपना चार्ज कर रहा होगा।
हम्म। हम्म।
तो आईफोन के साथ दिक्कत ये है कि आप देर तक चार्ज ही में लगाए रहते हैं और लैंडलाइन फ़ोन की तरह है बेसिकली कि आप लगाए ही रखो most of the time.
एग्जैक्टली। हाँ।
तो
एटलीस्ट उन लोग को चार्जिंग स्पीड तो थोड़ी सी पहले के मुकाबले बेटर मिल जाएगी ना।
हाँ सो यही है बट एप्पल अपोज भी कर रहा है इस चीज़ को और दो हज़ार चौबीस में मुझे लगता है कि यूरोप में हाँ वो कर लिया जाएगा 2024 में हो जाएगा।
हाँ, यूरोपियन यूनियन में कहा है कि आप हाँ।
तो लेकिन एक चीज़ और है, एक पहलू और है इसका कि जो एप्पल बिल्कुल इसके अगेंस्ट में, ठीक है, टू बी
हम्म। बट वो ऑलरेडी अपने मैक्स और आईपैड में तो टाइप सी
नहीं तो उनका
हाँ बट बट बट
दे ही रहे हैं।
उनका रीज़न ये है ना कि अगर आप टाइप सी चार्ज पोर्ट कर दोगे तो फिर बंदा कोई भी चार्जर यूज़ कर लेगा ना, एप्पल का चार्जर ही क्यों खरीदेगा? तो उनकी जो एसेसरीज के सेल्स का रेवेन्यू है वो कहीं ना कहीं हिट होएगा।
हम्म। वो कम हो जाएगा।
और वो उसके पीछे का दलील तो ऑब्वियस बात है ये नहीं देंगे कि हमारी, वो कह रहे हैं, वो उन्होंने कहा यूरोपियन, अभी इंडिया को लेकर के तो उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है क्योंकि इंडिया में भी कुछ हार्ड है भी नहीं अभी, सिर्फ ऐसे ही
हाँ वो तो फिर अपना वो देते हैं कि हमारा
हम्म।
वो जैसे एक हमारा लॉ आना था ना आईटी का, जो काफ़ी समय से इन मेकिंग ही है,
डेटा प्रोटेक्शन वाला
डेटा प्रोटेक्शन लॉ।
हाँ डेटा प्रोटेक्शन, वो डिले ही होता जा रहा है, तो उसी तरीके का ये है अभी, इसका भी कुछ हार्ड नहीं, तो एप्पल ने इस पर कुछ बोला भी नहीं, लेकिन यूरोपियन यूनियन में जो हो रहा है उसके लिए उन्होंने बोला है और उनका कहना है कि इससे अगर ऐसा होता है, अगर टाइप सी सबके लिए आप ज़रूरी करते हो तो आईफोन में भी टाइप सी देना होगा, तो हम तो दे देंगे, लेकिन नुकसान होगा यूज़र का।
हाँ। हम्म। हम्म।
यूज़र का नुकसान ऐसा होगा कि उन्हें जो हम इनोवेशन लेकर के आते हैं चार्जिंग में, जो हमारी जो एक्सपर्टीज़ है इसको लेकर के, वो दिक्कत होगी। फास्ट चार्जिंग को ले फास्ट चार्जिंग को लेकर के तो उन्होंने नहीं बोला है, स्टेबिलिटी को लेकर के बोला है, बैटरी बैटरी हेल्थ को लेकर के उन्होंने बोला है कि फिर वो हम नहीं कर पाएंगे और आ, सीधा इसका नुकसान यूज़र्स को ही भुगतना होगा।
बैटरी हेल्थ को लेकर बोला है।
तो ईयू ने बोला अच्छा चलो देखते हैं। ये ईयू का है कि भाई, और उस ई वेस्ट भी एक बहुत बड़ा कंसर्न है ना सब आ, सारे लोगों के लिए, तो ठीक है, बट ई वेस्ट का भी
हाँ।
पर
अगर वैल्यूएशन निकाला जाए तो ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट ही है चार्जर वार्जर को लेकर के, तो इतना बड़ा भी कंसर्न फिलहाल नहीं बन गया, बट ठीक है अगर
और ऐसा ऐसा नहीं है कि एप्पल दे नहीं रहा टाइप सी, एप्पल दे
हाँ।
मैं वही
रहा है ना, आईपैड में दे रहा है ना, तो वहाँ पर भी तो तुम्हारी टेक्नोलॉजी है, वहाँ पर भी तो बैटरी हेल्थ है, बट they रहा है
हम्म।
बट आईफोन एक्चुअली उनका हीरो प्रोडक्ट है तो
तो आईफोन में
हाँ।
और
तो सारा मुद्दा मतलब घूम फिर के बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से आ जाता है ना कि यार आप
हाँ वो तो है ही कहीं ना कहीं वो, और अब पाँच पाँच हज़ार रुपए के वो कैसे बेचेंगे जो जा
और अम,
बेचेंगे वो चार्जिंग केबल क्या यार, और फिर उसको साफ करने के लिए दो हज़ार का कपड़ा
करके खरीदोगे और बोलेंगे हमारा ही खरीदिए, बाहर से खरीदो, हाँ दो हज़ार रुपये कपड़ा बेचेंगे, और वाइट होते हैं कुछ दिन में, एक महीने में वो
दो हजार रुपए का कपड़ा।
गंदे हो सकते हैं,
ब्लैक और येलो टाइप के हो जाते हैं, तो इतने ख़राब लगते हैं ऑलरेडी तो।
और फिर पाँच हज़ार के अडाप्टर के साथ साढ़े सात हज़ार की ब्रेडेड केबल भी आएगी।
हम्म
<laughs> और मानस, लेकिन अ, बाकी सारे जो एक्सेसरीज उसमें जो ये स्मार्ट वॉच जो है, जैसे हम शुरू में बात कर रहे थे, उसमें लेकिन अभी तक हमने कोई टाइप सी पोर्ट देखा नहीं है। हर एक तरह के चार्जिंग you know slots आते हैं, कभी मैग्नेटिक रहता है केबल, हम वो भी आते हैं जहाँ पर एक
माइक्रो यूएसबी पोर्ट मैंने देखा है स्मार्ट वॉच में।
कौन से है?
सोनी स्मार्ट वॉच थ्री लॉन्च हुई थी 2014 या 2013 में।
हम्म।
तो उसमें आ, उसको वहीं वहीं पे होता था उसी में माइक्रो यूएसबी लगता था तो नॉर्मल चार्जिंग वाला पोर्ट उसमें दिया हुआ था जो कि अभी भी है मेरे पास वो वाली वॉच
हाँ।
लेकिन ये वैसे सिमरन का पॉइंट वैलिड है क्योंकि नहीं होता मतलब
स्मार्ट वॉच थ्री।
हाँ।
सब सारे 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 प्रोडक्ट्स में अदरवाइज़ कहीं ना कहीं टाइप सी चार्जिंग आ गई है।
हाँ अब नहीं होता पहले देते थे अब नहीं देते अब नहीं देते। हम्म
हम्म।
लैपटॉप्स में आ गई है पीडी पीडी चार्जिंग भी आ गई है।
हम्म हम्म।
आ, क्या बोलते हैं अपने फ़ोन में तो चलो है ही बट ईयर जो एयरबड्स एयरपॉड्स होते हैं ईयरबड्स होते हैं उनके अंदर भी आ गई है। आपके टैबलेट्स में भी है स्पीकर्स में भी है।
स्पीकर्स में भी भी है पोर्टेबल स्पीकर्स।
जस्ट that again थोड़ा सा जो आपके स्मार्ट स्पीकर्स होते हैं जो आपको थ्रू आउट कनेक्टेड रखने पड़ते हैं उनमें टाइप सी नहीं आता।
हाँ। हम्म।
उनमें कहीं में वो पिन वाले भी, भी वो आते हैं।
हाँ वो नॉर्मल वाला जो होता है ना वो बेसिकली पता नहीं उसे क्या कहते हैं I don't know हाँ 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 उसमें कोई
जो अमेज़ोन के जो एलेक्सा वाले प्रोडक्ट्स आते हैं अभी मैं शाओमी का स्मार्ट स्पीकर देख रहा था उसमें भी वही वाला चार्जर है।
हम्म।
तो वो थोड़ा सा फैक्टर इन करना पड़ेगा।
और वो बेसिकली चार्जर नहीं होता ना वो पावर सोर्स है वो तो हम्म हम्म हम्म।
हाँ वो पावर सोर्स है बेसिकली तो बट मतलब पावर तो दे रहे हो आप समहाउ तो ये और कैमराज में भी इनफैक्ट कैमराज भी अब टाइप से आने लग गया बट कई सारे भी फिर भी माइक्रो यूएसबी में ही थे। तो बट वॉच एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें हमने टाइप से देखा ही नहीं है।
हम्म।
तो वहाँ पर कैसे इंप्लीमेंट करेंगे वो मेरे मतलब मैं देखना चाहूँगा भाई वहाँ पे आप कैसा
कर सकते हैं मुश्किल नहीं है क्योंकि जब इतने सालों पहले सोनी ने अपनी स्मार्ट वॉच थ्री में माइक्रो यूएसबी कर दिया था तो अभी टाइप सी अगर कर देंगे तो क्या होगा? इतनी बड़ी इतनी बड़ी अगर वॉच है तो उसमें लगा सकते हैं क्योंकि वॉच तो वायरलेस सिर्फ़ का तो ऑप्शन उनके पास भी है बिल्कुल उनके पास तो ज़्यादा बेटर है वायरलेस चार्जिंग दे दे पोर्ट वोर्ट का धंधा ही ख़त्म कर दें।
या फिर वायरलेस चार्जिंग कर दो सिर्फ़। ख़त्म कर दो।
झंझट ही नहीं रहेगा।
बट the fact is कि लोगों के लिए वायरलेस चार्जर खरीदना और उतनी फास्ट वायरलेस चार्जर मिल तो जाते हैं एक दो तीन हज़ार रुपये में बट वो फास्ट नहीं होते स्लो चार्ज करते हैं।
फिर
फास्ट वायरलेस चार्जिंग अगर आपको फास्ट करनी है तो कम से कम पाँच हज़ार रुपये आपको लगाने पड़ेंगे।
और प्लस वो फिर वायरलेस चार्जर को भी आपको चार्जिंग देनी है किसी ना किसी उसको भी तो चार्ज करना ही है।
हाँ वाई उसको भी तो कहीं ना कहीं से देना है।
कहीं ना कहीं लगाना ही है।
तो बेस्ट रहेगा वो पेन ड्राइव वाला जो पहले चलता था फिटनेस बैंड्स में कि आप उसका वो पीछे का निकाल
पर फिर वो वन नेशन वन चार्जर कैसे हुआ?
फिर वो उससे उससे नहीं है हो पाएगा ना one nation one one charger से नहीं हो पाएगा।
वो भी तो कुछ और ही हो गया ना। और वो वो भी आप वॉच में नहीं डाल सकते यार वॉच का फॉर्म फैक्टर ही नहीं है। फिटनेस बैंड तो क्या होता था कि आप स्ट्रैप निकाल के ऐसे ही घुसा दिया वॉच में तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा वो।
हाँ।
वॉच तो भी लोग वॉच में भी तो आपका मेन जो रेवेन्यू सोर्स है वो आपके यही है बैंड्स हैं, यही एसेसरी सबसे ज़्यादा बिकती है।
हम्म।
तो आप उसको भी नहीं चेंज कर सकते एकदम से। बट यस देखना पड़ेगा कैसे इंप्लीमेंट करते हैं डेफिनेटली
क्योंकि ऑफ कोर्स यूरोपियन यूनियन में तो 2024 से इम्प्लीमेंट हो जाएगा ये टाइप सी चार्जिंग के लिए तो अगर अ, वहाँ पर भी तो स्मार्ट वॉचेस का चलन काफ़ी ज़्यादा होगा तो मुझे लगता है
हम्म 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 हम्म।
वहाँ पर तो अभी फ़िलहाल फ़ोन्स फ़ोन्स के पॉइंट ऑफ़ व्यू से कर
कंपनीज
हाँ स्मार्ट वॉच का नहीं है फ़ोन लैपटॉप वगैरह का है उसमें इस टाइप सी पोर्ट डालेंगे स्मार्ट वॉच और इन सब चीज़ों में I don't know क्योंकि ईयरफोन्स में जो नेक बैंड ईयरफोन्स आते हैं उसमें ऑलरेडी टाइप सी है तो मिलता है।
रहे हैं। वहाँ भी वॉचेस नहीं कवर कर वहाँ पर अभी फ़िलहाल फ़ोन्स और लैपटॉप्स के लिए टाइप से मिल
मोस्टली टाइप सी उसमें मिल जाता है।
ईयरबड्स में मिलता है। जो टी डब्ल्यू एस में मिल जाता है।
हाँ ईयरबड्स में भी मिलता है ईयरबड्स में भी टाइप सी मिलता है और उस वाले ईयरफोन्स का तो लगभग हो गया है।
हम्म।
काफ़ी अभी मिड बजट एंट्री एंट्री लेवल सेगमेंट के जो अभी भी ईयरबड्स आते हैं उसमें भी आपको आने लग गया है तो वो तो हो गया।
आने लग गया है। डेढ़ दो हज़ार रुपये के ऊपर मिल जाता है टाइप सी अब।
हाँ फ़ोन के लिए अभी नहीं हुआ है।
मानस, इसके कॉन्स क्या होंगे? मतलब प्रोस तो चलो हमने काफ़ी डिस्कस कर लिया, ई वेस्ट रिडक्शन हो जाएगा, अगेन आसानी हो जाएगी, बट इसके कॉन्स क्या होंगे अगर ऐसा इम्प्लीमेंट होता है तो?
कौन एक तो जो हमने बात करी थी कि कंपनीज़ का जो Apple का जो शील्ड है कि भाई हमारी खुद
हम्म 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 हम्म
हम्म।
की टेक है जो हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते।
हम्म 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 हम्म।
और लेटली अगर देखोगे तो जितने भी हार्डवेयर से रिलेटेड चीज़ें हैं, जो मेजर टेक कंपनीज़ हैं, वो कंट्रोल चाहती हैं because उसकी वजह से वो बाकी चीज़ें ऑप्टिमाइज़ कर सकती हैं परफॉर्मेंस साइड पर। इसीलिए Apple खुद के चिप बनाता है, इसीलिए Apple मैकबुक में खुद के चिप बनाने लग गया एम वन चिप वगैरह, कि उसे पता था कि अगर मैं थर्ड पार्टी इंटेल ले रहा हूँ तो इंटेल से मेरे को इतने ऑप्शन नहीं मिल रहे ऑप्टिमाइजेशन के, इतने मेरे खुद की चिप देती है।
हम्म।
कोशिश सैमसंग की हुई थी एक्सनॉस्टिक चिप अपना जो बनाता था वो नहीं चला, वापस क्वालकॉम पे आना पड़ा। गूगल ने इसीलिए टेंसर चिप इंट्रोड्यूस करा है। सेम उनका टेक्नोलॉजी जो चार्जिंग टेक्नोलॉजी है या फिर जो चार्जिंग मैकेनिज्म है पोर्ट्स है, उसके साथ भी उनका वही होता है कहना कि भाई अगर मेरा खुद का एक वो है तो then it allows me to you know sort of implement it better. But अगर आप वो हटा दोगे तो आप एक तरह से उनके हाथ से वो फ्लेक्सिबिलिटी या वो जो कंट्रोल है वो आप छीन ले रहे हो।
छीन ले रहे हो।
ठीक है, अब वो अच्छा होगा बुरा होगा that time will tell. दूसरी चीज़ कौन इस चीज़ का ये है कि आ, मुझे मतलब ये देखना पड़ेगा कि एक्चुअली ई वेस्ट कितना कम होता है। देखो कौन इस चीज़ का ये है कि इसका इसका फ़ायदा उठा के बहुत सारी कंपनीज ना डिफरेंट सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू भी जनरेट करने की कोशिश करेंगी।
हम्म।
जो लोगों को ऑलरेडी चीज़ें मिल रही हैं, अब जो चार्जर मिल रहे हैं हो सकता है वो बंद, जो हमने बात करी बंद कर देंगे, तो कंज्यूमर के ऊपर हो सकता है थोड़ा सा इस चीज़ का नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़े।
हाँ।
और मुझे लगता है कि एक कौन ये भी है कि <clears throat> फॉर एग्जांपल जैसे अभी जो सबको स्टैंडर्ड बनाया जा रहा है कि यूएसबी टाइप सी ही रखो अपने फ़ोन पे। अब लेट से जब माइक्रो यूएसबी आया होगा, मुझे लगता है कि हाँ तब अगर रेस्ट्रिक्ट अगर कर
अगर तब रिस्ट्रिक्ट कर देते तो फिर टाइप सी कभी आता ही नहीं।
हाँ।
देते उसको तो फिर आगे का फिर क्या होता? फिर उसके बाद तो जो इनोवेशन है, जो स्लीक फ़ोन देखते हैं या फिर बैटरी पतली होती है या फिर बहुत सारी चीज़ें वो नहीं होता। तो अभी अगर करेंगे तो आगे की ये भी पॉसिबिलिटी थोड़ी सी लिमिट तो हो ही जाएगी, क्योंकि सब लोग यही देंगे ना, और ये तुरंत का होता नहीं क्योंकि बहुत सारे ऑलरेडी चार्जर्स बन रखे होंगे कंपनियों के उस तरह के। तो अभी उसको बनाने में या फिर आगे का इनोवेशन करने में फिर लोग मतलब लोग क्या कंपनियाँ हिचकेंगी ना कि अगर कर देते हैं तो उस कंट्री में, इंडिया में या फिर यूरोप यूरोप में यही देना है तो फिर हम आगे इस पे काम ही क्यों करें?
हम्म।
फिर अगर काम करेंगे भी, कुछ नई टेक्नोलॉजी पे अगर काम करते हैं, हो सकता है कि लाइटनिंग पोर्ट है, कोई और एक वाइटनिंग
मतलब जैसा चल रहा है।
कोई एक अलग टाइप डी पोर्ट आ गया, type D port आ गया तो वो आएगा ही नहीं।
पोर्ट आ जाए, कोई भी पोर्ट आ जाए, हाँ ए B एक्स वाई जी कोई भी पोर्ट आ जाए, तो उसके लिए आएगा तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, उसके लिए फिर रेगुलेटरी बॉडी से परमिशन लेनी होगी, बोलना होगा कि हम ये कर रहे हैं, फिर उसमें भी थोड़ा ड्रामा मचेगा कि नहीं सबको कॉमन चार्जर यूज़ करवाना है, अब सब लोग वही चार्जर यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें तो कंपनियों को दिक्कत आएगी बिल्कुल।
कॉस्ट पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा वो भी देखना पड़ेगा। भाई यही भरोसा नहीं है कोई इस चीज़ का यूज़ करके थोड़ा बहुत कि हमें इसके लिए परमिशन चाहिए चाहिए हम कॉस्ट थोड़ी अप कर देंगे डिवाइसेस की, वो भी हो सकता है।
हाँ।
हालाँकि आज वैसे बड़ी एक इंटरेस्टिंग ये वाली न्यूज़ भी आई कि आईफोन 14 तो इंडिया में बनने वाला
हम्म।
हम्म।
है, दो एक डेढ़ महीने के बाद आईफोन थर्टीन के
असेंबल होने वाला।
असेंबल।
असेंबल होने वाला है।
टू बी प्रिसाइज
<laughs> चलो।
<laughs> तो अगर अ, कोई यूज़र एक ही कॉर्ड यूज़ करता है चार्जर चार्जिंग के लिए और ऑफ कोर्स अगर एक ही यूज़ करेगा तो अडेप्टर भी उसके पास एक ही होगा या फिर वो चेंज कर करके यूज़ कर सकता है।
ये लेकिन ना ये पता है ये एक इसको इम्प्लीमेंट करने के बाद भी ये बहुत मुश्किल है कि ना बंदा एक ही चार्जर या एक ही केबल यूज़ करे।
ये हाँ। जैसे फॉर एग्जांपल आपने फास्ट चार्जिंग की जब हम बात करते हैं तो अगर मेरा फ़ोन वो one fifty watt charging support करता है तो फिर मैं उस केबल को वहाँ नॉर्मल लैपटॉप की चार्जिंग से निकाल कर फिर अडेप्टर में कनेक्ट करती हूँ। तो इससे मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि जो चार्जर जो कॉर्ड है उसकी लाइफ स्पैन पर भी तो इफ़ेक्ट पड़ेगा ही।
वो तो फिर वो है कि हैंडलिंग ऑफ कॉर्ड पे है, उसकी लाइफ वैसे इम्पैक्ट नहीं हो रही, बट हाँ अगर आप यहाँ से वहाँ निकाल रहे हो, ले जा रहे हो, घुमा रहे हो, डाल रहे हो, तो डैमेज होने का खतरा।
हाँ। तो
तो पहले कितने आईफोन के केबल टूटते थे, वो आगे से निकल जाते थे, अभी तो फिर भी उन्होंने थोड़ा सा ठीक कर लिया, वरना हर कोई रोता रहता था लेके कि भाई काम नहीं कर रहा,
हाँ। हाँ, उसके लिए फिर वो अलग से एक प्रोटेक्शन यूज़ करते थे that curly कर्ली वाला।
protection use करते थे या कहीं तो टेप लगा के चलाते
और
हाँ एग्जैक्टली।
थे काम।
तो मुझे लगता है कि वो फोल्ड होने की दिक्कत से भी तो अ, लोगों को दिक्कत पड़ेगा
हाँ बट मेरे को जितने हमारे पास डिवाइसेस हो गए ना यार, एक मतलब या तो एक ही
और अगर ये हो ही रहा है तो सरकार को एक काम और भी करना चाहिए कि जो केबल आती है कम से कम वैसी जो आ, हम बाजार बाजार से ख़रीदते हैं ना वो वाली जो मजबूत वाली नहीं नहीं जो मजबूत होती है जो टूटती नहीं बेसिकली
हम्म रिवर्सिबल वाली होती है।
ब्रेडेड वाली
अच्छा हाँ हाँ हाँ।
हाँ ब्रेडेड वाली तो वो भी फिर मैंडेटरी कर दें भाई क्योंकि ये केबल है तो काम का नहीं तो कुछ अच्छा हो जाए लोगों का भला हो जाए क्योंकि अब अब एक से आपको सब चार्ज करना है तो एक बढ़िया मजबूत होनी चाहिए ना आपके पास केबल अदरवाइज ये इधर मुड़ गई इधर से टूट गया
यार, लेकिन कितना प्रैक्टिकल है मेरे को ये बता मुझे
हाँ मैं एग्जैक्टली मुझे भी प्रैक्टिकलिटी प्रैक्टिकलिटी के बारे में पूछना था कि जैसे अगर मैं खाली बैठी हूँ लैपटॉप यूज़ कर रही हूँ साथ ही साथ लैपटॉप यूज़ करते ये सोचती हूँ कि चलो फ़ोन चार्ज में लगा देते हैं उधर वॉच भी चार्ज में लगा देते हैं।
इधर निकल गया। हाँ।
एग्जैक्टली
तो ये अगर वन नेशन वन चार्जर आ जाता है तो फिर मैं वो मल्टी चार्जिंग वाला जो केस है वो तो चला ही जाएगा ना कि
नहीं आपको रोक, वो आपको
तो वो तो अभी कैसे वो अभी भी कैसे है वो? अभी भी नहीं है?
अभी कैसे दिया अगर मैं
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि आपको रोक कौन रहा है, अगर आपने दो लगाना है तो आप दो दो भी एक साथ तब भी लेके लगा सकते हो।
कैसे है? बताओ।
हम्म।
हाँ अभी जैसे अभी जैसे फॉर एग्जांपल चार अलग अलग चार्जर हैं एक से मैं आईफोन चार्ज कर रहा हूँ दूसरे से एंड्रॉयड चार्ज कर रहा हूँ तीसरे से ईयरफोन चार्ज कर रहा हूँ चौथे से मास्क चार्ज कर रहा हूँ ठीक है?
मुंजिर मास्क भी चार्ज कर रहे हैं।
तो तो चार पाँच चीज़ें अगर चार्ज कर रहे हो तो एनीवे आपको लेना ही पड़ता है वो अलग अलग तो
हाँ।
हाँ अगर वो एक एक पोर्ट कर भी देंगे तो भी आप तीन तीन चार चार चार्जर यूज़ कर रहे होगे।
तब भी लेना पड़ेगा।
जस्ट that आपके पास ये फ्लेक्सिबिलिटी होगी, मान लो आपके पास एक ही चार्जर है, एक ही केबल है, तो आपका जो भी डिवाइस को ज़रूरत है कर दोगे आप।
हाँ वन बाई वन करके आप कर लोगे एक एक करके कर लोगे। वैसे तो आपके पास वो भी ऑप्शन नहीं होगा ना।
हम्म।
क्यों?
वैसे कैसे ऑप्शन होगा? वन ए, एक चार्जर सब चार्ज करने का ऑप्शन नहीं हो है ना अभी प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ। हाँ मतलब अभी हाँ अभी आपकी वो ऑप्शन हाँ।
हाँ प्रेजेंट हाँ एग्जैक्टली अभी तो वो है कि अगर आप चार्जर ले जाना भूल गए तो आप फंस गए आप क्या करोगे? या तो नया केबल हो किसी से मांगो
हम्म हम्म।
हाँ।
at least then you will have something to
मुझे तो मुझे तो लगता है इसको जल्दी कराने के लिए एक काम करना चाहिए लोगों को यूज़र्स को। बायकॉट माइक्रो यूएसबी यूएसबी का ट्रेंड चला देना चाहिए बिल्कुल। तो माइक्रो यूएसबी बायकॉट हो जाएगा और टाइप सी चलना शुरू हो जाएगा ट्विटर पे।
micro USB बच्चा कितनों में है?
क्या?
बहुत ही कम है।
मेरे तो बाइकआउट कराओ तो लाइटनिंग कराओ।
हाँ बायकॉट लाइटनिंग हाँ लाइटनिंग लाइटनिंग कराना चाहिए और।
लाइटनिंग कराओ। एकदम बिजली कड़क जाएगी।
लास्टली मानस कितना प्रैक्टिकल लग रहा है आपको ये?
हो जाएगा मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। अ,
कब तक? इंडिया में कब तक?
जल्दी तो नहीं होगा।
हम्म।
2030
चौबीस में अगर वहाँ हो रहा है तो हाँ सत्तीस सत्ताईस अट्ठाईस तो लग ही जाएगा कम से कम।
हाँ हाँ तो वो वो लगेगा टाइम अभी अभी थोड़ा सा समय लगेगा क्योंकि इसी बीच इंडियन कंपनियाँ भी कंपनियों को भी तो ध्यान में रखना है ना क्योंकि अभी भी इंडियन कंपनियाँ कई सारे फ़ोन जो लॉन्च करती थी उन्हीं में ज़्यादा माइक्रो यूएसबी मिलता था।
ठीक। जो इंडियन कंपनीज़ ये आपके हज़ार हज़ार वाले टी डब्ल्यू एस बनाते हैं वॉच बनाते हैं उनको भी तो स्पेशली टी डब्ल्यू एस वो तो
हम्म।
और एक चीज़ और है कि अगर अगर जो कंपनियाँ कॉस्ट कटिंग करने के लिए लेट से अभी हम इंडिया इंडियन कंपनियों की इसलिए बात करें कि हाल ही में हमने एक पॉडकास्ट किया है
माइक्रो एस भी देते हैं।
हम्म।
कि बारह बारह हज़ार का सेगमेंट बैन किया जा सकता है या जो रिपोर्ट थी तो इसीलिए क्योंकि इंडियन कंपनियों को रिवाइव होने का मौका मिलेगा।
चाइनीज़ फ़ोन्स का जो है वो बैन किया जा सकता है। हम्म।
तो उसमें यह है उसमें ऐसा है कि अगर ऐसा आप कर रहे हो और दूसरी तरफ़ आप ये ये भी कर रहे हो तो कॉस्ट कटिंग तो नहीं और तो कॉस्ट उनका एडेड कॉस्ट हो जाएगा।
<laughs>
टाइप सी लगाने में ऑब्वियसली वो माइक्रो यूएसबी नहीं अगर आप लगाएँगे सारी चीज़ों में तो कॉस्ट थोड़ा बढ़ेगा तो फिर ये भी देखना होगा सरकार को इसको
तो कॉस्ट तो आएगा
तो मतलब ट्वेंटी थर्टी तक शायद ऐसा कुछ हो सकता है।
कैसे किया जाए। हाँ 2024 में यूरोप में हो जाएगा उसके बाद भारत बन जाएगा डंपिंग ग्राउंड जितनी सारी कंपनियों का चार्जर वार्जर है पुराने वाले सब इंडिया में दे करके खपा देंगे बेच वेच करके फिर उसके बाद धीरे धीरे होगा को।
एस एम टी के सीज़न सीज़न सेवन में हम डिस्कस करेंगे है ना?
हाँ कि अब अब सब कुछ हम माइक्रो यूएसबी टाइप सी से चार्ज करते हैं।
<laughs> एस एम टी सीज़न
और फ़ायदे तो खैर हमने गिना लिए फास्ट फा,
फ़ायदे तो बहुत है यार।
हाँ।
फास्ट है यूएसबी टाइप सी कंफर्ट फास्ट है थोड़ा सा।
कंफर्ट है ईज है फास्ट है मोर एक्सेसिबल है
और साइड वाइड का कोई लोड नहीं है। मतलब एक होता है ना कि माइक्रो यूएसबी में साइड का लोड है ना आप उल्टा ऐसे नहीं लगा सकते
ए टू माइक्रो यूएसबी
हाँ उल्टा
इधर करके।
भाई अच्छा ये भी है वो type C to type C करे करना पड़ेगा वो ये मत करो फिर कि U S B A to type C हाँ।
हाँ इस बात पे हमने बात नहीं करी ये कि जैसे जो एडेप्टर में ये अभी के समय के की सबसे कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है
हाँ।
कॉम्प्लिकेटेड दिक्कत है।
कि और वो हम भी फेस करते हैं नॉर्मल पीपल तो फेस करते होंगे हम भी फेस करते हैं जबकि हमारे पास बहुत सारे ऑलरेडी चार्जेस होते हैं।
हम भी मेरे को लगता है हम तो ज़्यादा करते होंगे नॉर्मल से।
हाँ क्योंकि किसी में देखो तो वो नॉर्मल वाला होता है किसी में टाइप सी होता है।
टाइप सी पोर्ट दे रखा है।
अब type C to type C आपको यूज़ करना पड़ेगा या फिर type A to type C use करना पड़ेगा। तो अब इसको भी आप अगर वन नेशन वन चार्जर हो तो मुझे लगता है कि इसका भी तो कुछ प्रावधान होगा ही मुझे लगता है कि type C to type C नहीं करेंगे ये type A to type
इसका भी कुछ ना कुछ में इंक्लूड करना चाहिए।
A to type
C करेंगे। I don't know maybe
ऐसा क्यों? मतलब लगता क्यों ऐसा?
क्योंकि अगर उन्हें लैपटॉप वगैरह
क्योंकि
तो
के लिए भी
फिर बहुत कुछ बदल जाएगा मान फिर फिर क्या होगा मैं बता रहा हूँ अगर type C to type C करेंगे ना तो ई वेस्ट और बढ़ जाएगा क्योंकि एग्जिस्टिंग जो टाइप सी केबल है जो ज़्यादातर existing A to C हैं तो अगर सी टू सी करेंगे तो सी टू सी खरीदना होगा तो ये जो ई वेस्ट घर पे पड़ा हुआ है ये बिल्कुल यूजलेस हो जाएँगे।
लैपटॉप में टाइप सी लैपटॉप में टाइप सी पोर्ट है। ज़्यादातर A to type C है। फिर आपको ये भी इंश्योर करना पड़ेगा कि आपके हर लैपटॉप में एक टाइप सी पोर्ट हो। जो तीस हज़ार का लैपटॉप भी आ रहा है उसमें टाइप सी पोर्ट हो, नहीं होता।
हाँ नहीं है अब आज की डेट में हर लैपटॉप में टाइप सी पोर्ट नहीं है बिल्कुल। तो वो भी देखना पड़ेगा अडेप्टर को भी लेकर के काम करना होगा बिल्कुल।
टीवी टीवी से अगर किसी को कनेक्ट करना हो तो उसमें भी टाइप सी पोर्ट डालो, जो यूएसबी पोर्ट होता है आज की डेट में वहाँ पे।
हम्म।
हाँ वहाँ भी टाइप सी डालना होगा सही बात है यूएसबी पोर्ट हटा करके लेकिन यूएसबी पोर्ट हटा हटा नहीं सकते ना।
अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ चलो चार
फिर टीवी पे आप टीवी और लैपटॉप पे हटा यूएसबी पोर्ट हटा ही नहीं सकते यूएसबी पोर्ट तो रखना होगा पेन ड्राइव कहाँ जाएगी?
हटा ही नहीं सकते। पेन ड्राइव डालनी है।
पेन ड्राइव तो जाना है अभी भी पेन ड्राइव या फिर एक्सटर्नल हार्ड डिस्क तो आपको यूज़ करना पड़ेगा सो उसे नहीं हटा सकते।
तो दो हज़ार तीस में बात करते हैं।
तो अभी भी <laughs> टाइम है 2030 में हम वापस आएँगे जब ये ऐसा कुछ आने वाला होगा।
सिमरन बोल रही है रिकॉर्ड कर लो, सिमरन आएगी दो हज़ार। हमने नहीं बोला, इसने बोला मैं आऊँगी वापस बात करने।
अच्छा चलो ठीक है देखते हैं।
ठीक है।
ठीक है, तुम कर लेना भाई।
हाँ आपको क्या लगता है आप <laughs> आपको क्या लगता है वो आप हमें लिख कर बताओ radio at the rate Aaj Tak dot com पर और इसी के साथ हम बढ़ते हैं हमारे टेक टिप की तरफ।
या शायद उससे पहले ही आ जाए।
तो जो टेक टिप है वो आज का आईफोन यूज़र्स के लिए है because बड़ा ही you know quick सा है। अगर आप टेक्स्ट मैसेज ज़्यादा टाइप नहीं करना चाहते और अगर एक ही मैसेज को आपको दो एक किसी को फॉरवर्ड करना है तो आप instead of just going there and forwarding आप क्या कर सकते हो कि उस मैसेज पर जाओ, उस टेक्स्ट मैसेज पर जाओ। फॉर एग्जांपल आपने एक्स वाई जेड को वो मैसेज ऑलरेडी सेंड कर रखा है तो उस मैसेज को टैप करो और फिर वो आपकी विंडो पर ना कहीं भी मूव करने लगेगा। देन आपको बिल्कुल बैक बटन दबाना है टेक्स्ट मैसेज के पर जाकर और उस बैक बटन पर जाकर आपको करना ये है कि आपको दूसरे सेंडर को जिसे ये मैसेज भेजना है आप उसे जाकर सेंड कर दीजिए। वहाँ पर आपके टेक्स्ट मैसेज बॉक्स में वो मैसेज आ जाएगा एकदम लिखा लिखा और फिर आप उसे बस सेंड कर दीजिए। काफ़ी आसान सा ट्रिक है ये आईफोन यूज़र्स के लिए एंड आईफोन यूज़र्स के लिए ना बहुत सारे ऐसे क्विक सॉर्ट ऑफ ट्रिक्स आते रहते हैं। तो आपको करना यह है कि आपको सबका मालिक टेक के टेक टिप वाले सेक्शन तक हमारे साथ बने रहना है। एनीवेज आज का एपिसोड और आज का टेक टिप आपको कैसा लगा वो हमें ज़रूर लिखकर बताइए radio at the rate Aaj Tak dot com पर और आप हमारे ट्विटर हैंडल्स पर भी आकर हमें ट्वीट कर सकते हैं। Thank you so much for listening to us. Bye bye, मिलते हैं अगले एपिसोड में।
देख रहा है विनोद।
नहीं भैया।
काहे?
काहे से कि का है ना हम सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
का सुन रहा है? तनी हमको भी सुनाओ।
तो सुनिए, गोल्डन माइक्स 2022 में तीन ठो अवार्ड जीता है Aaj Tak Radio.
आए का कह रहा है?
हाँ भैया, तीन ताल पढ़ाकू नितिन और आज का दिन तीनों शो को ट्रॉफी मिला है।
अच्छा मतलब Aaj Tak Radio सुन रहा है सारा जहां।